असलामुलेकुम जी स्टूडेंट्स आजसी वारां वाला पूर्शन कराएं पीमेस दे विच वी नंबर दा या पंजी नंबर दा क्वेस्टिन लास्मी आंदा वारां विच्छों तोड़ इस लेबस विच टोटल तेन वारां शामिल ने सिखांदी वार चठेंदी वार तेम मुल्टान देवार इनवेच तोड़ेगुल चाइस मोजूदे तुसी कोई दो तियार कर सकते हो क्योंकि पेपर वेच्छों दो देंदा है जिन विच्छों को ये क्वेस्टिन तुसी आटेंप्ट करना होता है ते मैं आते हुए रिकमेंट करागा सेखांदी वार ते चठ जिल मुल् grass एक एक सिखांदी वार तोज़ार पंधरावेच आई सी वार्टे च्रफणी हूबियां करो कि 2077 वेच इसी वारियाद भी हो़ियां करो कि 12V वेच आई सिखांदी वार देखर forgot कि यह सिखांदी वार जर्णल यह क्वेस्चन मेरे अपने नहीं है किसे बुक विच्छों फोटो का पी एह हुई तोड़नल नोर्स शेयर कीते में इना दी मैं विच्छों के लिए बना रहे हैं और देच चलो अगर बहुत ज्यादा नहीं है कमज कम इनना है कि तोड़ा क्व जड़ी तोड़ इस लेबस विच्छामिल एदा राइटर शाह मुहम्मद पोएट है और शाह मुहम्मद ता कमाल है के ना बड़ी जानिकदारी नाल सिख्छां और अंग्रेजां दी लड़ाई दा मंज़द कलम बंक कीता है जी स्टार्ट तारफ जेस तरह साथ अपार्मेंट तारफ दे विच तुसी वार पर एथोड़ा ज्या लिखोगे वार नू अर्भी विच रिजमियां अंग्रेजी विच बालेट से संसिक्रेट विच बीर रस केया जानता है वार आम तो और दे उस नजम नू केया जानता ह मुकाबले दे वाकियाथ लड़न वाले दे बहादरी ते किसे बंदे या कभीले दे कारناमें दसे जा दे ले वार आम तो दे मेरासियां ते भेराईयां मेरासियां नू के दे लेड? हो रहा है बन्यादी दौर के लफ्स निकलिया मिरास तो जिनाने विरसे नो या मिरास नो सीने मिच महफूज कीता हूँ ताड़े गोल दे इननो मतलब मिरासिया नो ज़रा थोड़ा जिया आम जिया तब का समझिया जाना है लेकिन है बड़े रिस्पेक्टेबल ने क्योंके साड़ी हिस्ट्री नो साड़ी तारीख नो अपने सीने विच महफूज कीता हूँ वारा आम तोर्दे अजाद नजम विच्चों दियाने सारी ही वारा अजाद नजम जी नहीं हो दिया जड़ी असिया सिक्का दी वार पढ़ागे ऐब बंदा दी शकल वेचिए और पे भूनी चाहिए ताके सुनन वाले इंज्वाइट शायर दे ब्यान दा जोर फोजां दे आमने सामने के लोड़ते हूंता है एना मिसाला नजाबत दी एदिया मिसाला जड़ी अमशूर वारा नजाबत दी वार नजाबत पोईट दा नाए नादर्शा दी वारे शा मौम दे सिखां दी वार जड़ी असी डिसकस करागे ते तीसरी पीर मौमद दी चठेयां दी वार जी पंजाबी दी बड़ी मशूर वार सिखां दी वार इननों जंगे हैं द पंजाब भी कहनते ने मुफ्तलिफ लोकाने कलमी नुसके यां तो बारा एड़ेट करके शाया करवा जाने डाक्टर फकीर मौमद फकीर साथ दी एड़ेट कीती तो अड़ेसरे बस विच शामिले लेकिन उदे जी काफी सारी यां गल्पिया ने आज़ी काल जड़ी जड़ी ज्यादा अच्छी और मुस्तनद यानि तहकी की तद्वीनी असूलां दे मुताबिक वार मननी जा इसवार विच बयान कीते ने और इस तो इलावा पंजाबियां दे हथों राजपार्ट फुस जानता मरसिया भी लिखिया है राजपार्ट यानी हकूमत पंजाब होते रंजीत सेंग ने तकरीबन 50 साल हकूमत कीती और उस सुनेरा दोर मन्या जानता है लेकिन रंजीत इस वार विच सिखाञ दी खानाजञी अंग्रेजागी अंग्रेजागी पंजाबिय जिन सर आदाउत ते चेल छाड कुटत हौ आल दी सख़ील नाल बयान कीता गया है यह दोनों पॉइंट्स नों मिला के तारफ बढ़ा होगी जी एथे लिखारी शा मॉअमद सानू शा मॉअमद ती डेटेल देंडी लोड नहीं है इस पॉइंट नो थोड़ा मोडिफाई कार दो लिखो वार लिखन दा मकसद या वार क्यों लिखी शा मॉअमद ने वार शा मॉअमद बटाले वेचे बटाला इंडियन पंजारदा इलाका है स्तारा सुफ्सी नो पैदा हुया ते उस दे दोस्त हीरा खान ते नूर खान सी जिना ने वार लिखन दे फरमाईश की ती और आपकासा नो वार देख बांदो लगता है आप बांदे पहले दू लाएन एक रोज बटाले वेचे बैठे सी शा मॉअमद साब अपने बारे लिख रहे थी के अंग्रेजान दी गालबात शुरू हो गई आही थी यानि पास्ट वास्ते अंग्रेजों की बात शुरू हो गई थी सानु आख्या हीरे ते नूर खाने यानि उदे दोस्त हीरा ते नू मैं उननारा मॉलाकाद लई बैठा हुया सी उनननो मिलन गया हुया सी उथी अंग्रेजान दी गालबात चल पई ते मैंनो हीरे दे नूर खान ने किया राजी बहुत रहन दे मुसल्मान है तो सेरा दूआ दे उत्ते आफाद आगी यंदे हजारा साल तो हिंदू मुसल्मान बड़े राजी खुशी जिन्दगी बसर कार रही सी अंग्रेज इना दे सेरा उते आफ़त बढ़ किया है सेरा दूआ दे यानि मुसल्माना वास्ते भी ते हिंदूआ वास्ते भी आफ़त साबित भूए शा मुमदा विच पंजाब दे जी कभी नई सी तीसरी जात आगी यानि तुसी वेख लवो हिंदूस्तान उतने हाजार साल तक तक तकरेबन मुसल्माना दा हकूमत रही लेकिन फिर भी फुश बाच रही अंग्रेजा ने आके ऐसा डिवाइड रूल वाला मौमला बढ़ाया के हिंदू और से एक दूसरे दे दुश्मन बढ़ गे और दो क किता हूए मुशायदा किता हूए उन्हों बेहान करना और उन्हों बेहान कीता जाए यानी चश्म दीदर बेहान करना फिर इन्हों घैर जाने प्रड़ाईना जाना लाहे 気नरा है सब तो वड़ी खूबी मनी जगती है। सो शा मुअमध ने सिखा दिया वार वेखी सी, उधा जशम दीदगवा सी और उन्हें बड़ा अनबाहिस टोके, बड़ा गेर जानबदार होके, इस लड़ाई दा सारा मंदर नमा ऐसा बयान कीता है कि इस वार दे जरीय सानों असल तारीख पता लड़ाई दा जमाना ते शिदग नारे कतलो गारत ता दियान दर्ज जाहल पांदे लेखी मुलाज़ा करो, शा मुअमध केंदा है। सिम्मध उन्नी से दूसरा उत्रिया सी, उन्नी सो दो, से मत साल विकर्म साल है, राजा विकर्म जी इतने शुरू की ते से, इसंडी साल, तो सतीविचा साल पहले शुरू होता है, आजी कल, तुसीी Latino प्यदिज सत्विचा हएड़ता रते है, दो 2078 विकर्मी साल चाल लेख. लेकिन जिसले वार्शा मुअमद ने लिखी उसवेले 1902 1902 दूसरा यानि दू उत्रे आसी जदो होया फरंगी दा जंग मिया यानि जदो अंग्रेजान दे लड़ाई हुई उसवेले साल 1902 बिकरमी सी एसी खून दी ओजमेन प्यासी होया सुर्ख शराब दे रंग मिया क्यांदा इतनी जदा कतल वगरत और फून खराबा होया कि जमीन दा रंग सुर्ख शराब जैसा हो गया तरती वड़ के तूड़ दे बढ़े मतल ज्यों चड़े अकाश पतंग मिया केंदा तर्थी उते इन्नी ज्यादा वड़ टोक हुई और ओदे नतीजे वेच यानि बगदर मचण दे नतीजे वेच पाजिदार दे नतीजे वेच इन्ने ज्यादा बदल उड़े तूरदे बदल उड़े यानि कटे मिटी दियां पूरी असमान तक यह में पतंगा नजर अन्दिया ने उस तरह तूरदे बदल नजर उड़े शुरू हो गए यानि इन्नी ज्यादा सक्त के समद्रे लड़ाई हुई शा मुअमदा सेरा दी ला बाजी नई मूड़े सूर में अंध मिया शा मुअमद सूर में हीरो बहादर मैदाने जंग वेच कार नामें वकान प सिखा दी वार्दा स्यासी ते तरीशी पुछो कर अच्छा यह थे दूसी एडिंग दे लोगे जो उन्हें तो अड़ेकोलों पुछिया हुई पुछिया हुई यधे वेच उन्हें दो वारे भी क्वेचिन पुछिया कि वार्दे के वार्दे कियरदार ब्यानकर है लेकिन इस वार नों जिने एडिट की ता है महां मतास्त कांसाता लिखना है कि इस वार वेच Frühे कुई ऐसा करταर नहीं जिन्हों क्विन या ये सेंट्रल क्रैक्टर मांट के डिसकस कर सकी नहीं काई चोटे-छोटे करदार आम्दे ने तकरीमां एक गुलामवा मत्चठा है और दूसरा सिख क्रेक्टर महान सेंगी लेकिन एथे जड़ाए इस वारविज उसी ऐसा है सच कोई क्रेक्टर नहीं कर सज़े के जड़ा पूरी वारविज चाया रहा कोई अगर ओके के वारविज ते तरी पस मंदर लेखो फिर आहा है और अगरो कहे के वारविज या अदबी ते फणी खूबियां बेहान करो तिफे रहते वो वली हैडिंग आजएगी महराजा रंजीत सिंग सताई जून 1849 वफात मगरू पंजारदी हकूमत सियासी साल चांदा शिकार हो गई सारे मुलक वे चफरा तफरीप आगई इस पारो खालसा कुंसल ते राणी चंद ऐचांदे संद पई सिक फोज अंग्रेजी इलाके ते हमला करके ताक्त वदान राजा रंजीत सिंग ते मरण मगरू उदे वड़े पुतर खड़क सिंग ने पाढ़ संबालिया पाढ यानि गदी जागीर, सल्तनत, हकूमत खड़क सिंग हफीम में पोला पाला ते आलकी सी हफीम नशा हंदा है नशा करन वाला सी सिता साथा पोला पाला सुस्त बंदा सी उसने अपने एक दोस्त चेत सिंग नो मुक्तारे कोल बना देता यानि आप गदी उते बैते गया लेकिन कम करन दे काबल नहीं से उन्हें अपने एक दोस्त नो सारे इख्तियाराद दे देते वजीर आज़म राजा दियान सिंग नो ऐ गल चंगी ना लगी, ऐ राजा दियान सिंग जड़ाए रंजीत से नो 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 न मिल जोलके मश्वरा करके इसला करके उन्हों कतल करवा देता तिन्हों ने आल सेंग नों तफ्टूते पिठा देता जी अगे फिर एई हैडिंग की दुरूरत नहीं काट देना बेशाथ एंगे नों पैरा ज़्राफ पिछ लेखना राजा खड़क सेंग पांची नवंबर 1840 नों चलाना कर गया खड़क सिंग उदा वड़ा पुतर रंजीत सेंग दा वड़ा पुतर जड़ा उदे तो कुछ अर्से बाद ही फोद हो गया या अठारा सुचाली वेच फोद हो गया प्योदी अर्थी नों साढ़ के पर तरहा सी के रोशनाई दर्वाजे ना छज्जा उदे उदे टैप या जो ते टेर हो गया एलो और दे बारां दर्वाजें विच्छो एक तर्वाजा रुष्णाई दर्वाजा रुष्णाई गेटे ओ ता छज्जा यानि छट कैल वो डिग पर ही और उदी वज़ा तो ते मौके दे फोद हो गया ओदे मगरों राजा इनना दुजे पुत्तर शेर सेन्ग नुँ तखते बठाना चांधा सी इसलएं इनने चोटी लाज़ के जंन बोर टोगया और शेयर सेन्ग नु यानि कहड़क सेंग दे छोपे पाई नो चिठी लिख गया वो बठाले चिठी लिख गया कि लो रॉते चटाई कार दे एन ज़े खड़क सेंग दे बेवाद चंद गौर देना लडाई करे और अपनी सीड़ या अपना हाँगा हासल करे शेर सेंग मारो मार करता लोर अपड़िया ते उन्हें राणी चंद को और नू शकस्त दे के लोर उते कब्ला करते है उन्हें ते आन सेंग ता जाना छुटी लहके जम्मू जाना शेर सेंग नू पतलिख के इनवाइट करना ये दू अपने हाक वास दे अपनी एजडी राण जाना शेर सेंग नू खात लेख गया मैता रफू कर छड़े नी कम ते ले केंदा है मैं तेरे वास्ते उते मौल सूटेबल बना देता है तू उते पहुंच फटा फट तो उनसा मार के पहुंच लहोर जल्दी तो उनसा मार ना उन्दा फटा फट छेती छेती जल्दी जल्दी लौर पहुंच अगो मिलसन तेनू सब डेले केंदा है जो उते सूर्टे हाले या सिचुएशन है तेरा ही हाकपनद है कि तू उते तख उते बैठें तू अगर उते जाएंगा हमला करेंगा पौरण पहुंचेंगा ते तेरा हाथ के तैनु गर्दी या हकूमत मिलेगी केंदा उते जाके जड़े मैं एक ग्रुप त्यार कर देता है जड़ा तेरे हाथ वेच बोलन के तेरे नाल स्टेंड करन के उजे में ही तू शेयर वेई दाखल होईगा तेनु मेल प्यांड के जड़ी या जड़ी क्या लो शाह मुअमद खोग ते चला गया सुरी शेयर से खोग ते चला गया लेकिन उनने एक ऐसी जमाद त्यार कर देती जड़ी शेयर से थी हमाई ती सी और उते नाल स्टेंड कीता हो ना उती वज़ा तो फिर उनने अपनी वाके हगोमत भी ताइम कीती उस समय पजाब इच सिखा शाही दा मोट मज़ गया सिखा दा जड़ी हकूमत सी हो दा आगाज हो गया राजा ते आंसेंग जमू तो पढ़ता या सिख फौजा ने बुर्चा गर्दी चुरू कर देती बुर्चा गर्दी तैशत कर दी यानि लोट मार मचा देती ते शे पार होके शेर सेंग भी मारे आगिया और नाल जड़ा रंजीत सेंग था वजीर आजम सेंग सीपो भी मारे आगिया और हालाथ ज्यादा अब्तर हो गे शाह मौमद लिख दाए बरस हुया जा हाजरी लैन बदले कहांदा जदो हाजर होया एक साल गुजर गया यानि जदो ह चुपी हुफिया यानि चूरी-चूरी अजीद सेंग ने चूरी-चूरी करा बेन कहांदे ने बंदूप पस्तोल नो जड़ने बंदूपना चल दियांसी होता नाई शेर सेंग नो आण वो खामदाई शेर सेंग दे उत्ते उन्ने बंदूप तान ले सिती जदो जड़ा कला केंदे में ट्रेगर यानि उदा उदा कुड़ा नप देता यानि बंदूप फाइर कर देती चला देती शाम वंदा जमीन ते पया तड़फे तेग मार के सीज उड़ाबताई बूली लगण नाल वो जमीन उत्ते डिग पया तड़पन लग पया और उन्ने फो बड़ा दुख होया जिस तरह बादशामा राजेयां दे उसे तरह याया त्यान सेंग दा पुतर भी जैए त्यान सेंग रंजीत सेंग दा वजीर आजम सी अगो दा बेटा राजा हीरा सेंग उन्नों इस वाके दा बड़ा दुख होया उन्ने 35,000 पाईयां दी मदद नाल शाइए Geirag घयर गातलेया यानि केरा पालेया लैना सेंग ते अजीत सेंग नुं पुरी मारर दे ती, फिर उसने 18 स्तंपर 18す знатьालीनू लोर विच दरबार कीता जेदे विच महराजा रंजीत सेंग ते सब तो निके पुतर दलीव सेंग नू जी तू यनि सब तो वड़ा खड़क सिंग हो मारे आगया शेर सिंग मारे आगया होना तीसरा पुतर दलीब सिंग राजगदी उते बठा देता ते पंड़त जल्ला जल्ला नाए नू जगीरां जबत करन ते मालिया ग्राण होते एक ग्राणा कहनते है उगराई करना वसूल क ते लादेता जिसने अमीरां वजीरां ते जगीरां नो बहुत तंग कीता तो उना को जबर्दस्ती मालिया वसूल कीता सगो पहियां दियां जगीरां भी जब्द कर लेंगा अच्छा वेको उन्हों शाह मौमद इस चीजनो के वे बियान करता है जिस वेले तुसी वजीरा नो अकल आते होगे ते फिर उना ते लुट मार मचानी है क्योंकि उन्हों ने अवाम ना लहाद़ी नहीं हो सकती ते बैठा बादशाओ अवाम थी हमदर्दी चांदा है क्योंका अवाम उच नाल दएगी ते वो घड़ी दे बैठा रहेगा वो अवाम उदी ताकत थादी असल सारे काम या सारा इख्तियाराद उन्हें हीरा से नो देते हुई सी जल्ला उस दा खास वजीर है सी हीरा से दा वजीर जल्ला वजीर खास मनिस्टर कहलो खातर तलेना किसे नो ले आमदा सी किसे नो खातर विच ने इसी ले आता अंदर बार सरकार नो प्या तूरे कहे कोज़ दे कोज़ कमामदाई केंदा कोज़ सी करदा कोज़ सी शामवम्दा पंथनो दोख देंदा पंथ तो मुरादे अवाम लोग, लोकाई, पबलिक किसे एक खास अकीदे या मसलख दे मनट बाले लोग शाम उम्दा पंथ नो दुख देंदा हीरा सिंग दा नास कराम गई यनि उन्ने अवाम नो इनना ज्यादा जलील की ता के अवाम आखरकार बादशाँ यनि हीरा सिंग दे खलाफ खड़े भूगे शोरिया जड़ा यदा वजीर सिखास एदे खलाफ वजीर आजम जड़ा सिखास एदे खलाफ खड़े भूगे लुकाई पंड़त जला ते हीरा सिंग ते खलाफ हो गई और बादशाँ नो जाहर अना रिक्वेस्ट कीती हुएगी क्या की कर दे भाई जिननों तूसरे एक्तियारात दे वए ते वो अवाम उते खास दुखी कर दे दोया ने खजाने दिया पंड़ा बनिया ते लोरों फ जवार सिंग वजीर बन गया पर कुछ यह अरगरों फ़ोज ने जवार सिंग नो कतल कर देता दीलीज सेंग दी मारा रानी जिंदा नो अपने प्रादी मोस्ता बड़ा दूख वया उसने मिसिस तेज मिस्टर तेज सिंग नो फोजवां ना कमांडर से मिस्टर मिस्टर ला माहराणी चंद को अंग्रेजा नाल साजश करने पई उस पंजाबी जटी निकले आगी, जटी हो मादे करां पंजाब रंडी, सारे देश विच्च, सारे देश दे विच्चा तुरन वारा, केंदी मैं अगर जटी ना, ते मैं सारे पंजाब में कबाव बरबाद करतांगी, रंडा करतांगी, मतलब की, कि सारे जड़े, जड़े- और दूसरे जड़े लोग ने और वेच बड़न जोदा नहीं छड़ाइब ठीक है जी जड़े फिर इस तरह ही चल दी है बड़े सोच विजार के होना फरंगी नो चिठी लिखी पई मैं तो आड़ेवल परोज काल रही है इना दे जड़ा दंद खटे कार दे जोटे अंग्रेज ज़र्नल नो है सनेया लफस सनेया जे मैसेज में लिया उस स्यासी सूल पूई ते मुल्की इंतजाम करन दा बड़ा माहर सी हिंदोस्तान आन तो पहला हो फ्रांस दे बादस्यान निपोलियन बोना पार्ट दे खिलाफ इस्पानिया ते वाटर लो तिया लड़ाईया वेच जगी काबलियत दा मुझारा करके शूरत पां चुटिया सी एजडी वाटर लो ती जांगे एदे वेच वो दी एक बाम भी पटी गई इसकार के शायर ने उज़े तुंडे लाड़ देना तो याद कीता एक बाजू नहीं सी इस वास्ते शाम अमद्रियों नों तुंडा लिखिया इदे वेच इदे वक्त वेच द्रिया सप्लू इदे परले के नारह दिकर अंग्रेजा दी हकूमत सी यदी तस्दीक अमरत सर्वाले एद नामे वेच महराजा रंजीत सिंग ने भी कीती ठीके जी इस तरह अगे फिर सिक्ता के अंग्रेजा दी लड़ाई जड़ी हुई ओदे वेच उने शाम मुहमद हो दा किस तरह चशम दीद गवा सी या किस तरह उस जमाने वेचो मौजूद सी वेखिया सी सुनेया सी उनू किस तरह बयान करता है चड़े शैर लौर दी मार दूंसे सब बे गबरू नाल हंकार तुरते के अंदा लौर शैर तो फौज हला बोल दी रवाना हुई सब गबरू सब नोजवान हंकार दे नाल तुरते बड़े गरूर और तकबर नाल तूरके जा रहिसी औरे दुआने दर्यामां ते नहीं पतन दर्याक कYa जाताए कश्टिया दे पतन कैया जाता है कि ज़ोगने चीड़ीया नहीं अँगरूक के मुआ कि दो और मुर्ते dead bodies रूल्दियां फेरन की है एं दर सूर में आग को कदो मुर्दम ते ने जुटे यानि जो मसुरूफ हो जान लडाई वेचे हो चाहे मारे भी जान लेकिन मैदाने जान वी चोन असना अपनी अपनी जुर्रत और माधरीदे खलाख समझते ने यानि मर जान देने, कुर्बान नो जान देने लेकिन असल सूर में उपी ने चड़े मैदाने जानों छड़गे नहीं नसते एथ हैं अंग्रेजा ने अच्छन चेती यानी फौरण अच्छनक अमला कारके खाल्सा नों शिकस्त देती उनने फिर किसमत अजमाई पर सितारा गर्दिश वेच रहे हैं अंग्रेजी फोजा ने सबराओं ते अलीवाज दोनों पेड़ने इंडियन मशर्की पजाब जानते ने दे मुकामा दे सिखा दी ताकत नो टैस नेस कर देता अच्छा ये ना कोल भी सिखा कोल भी फ्रांसी सी जर्नल जोड़े बड़े तजर्बा याफ़ता सी इनने फौज वेचर पॉइंट कीते हुई सी जंगी एकमते मिली अच्छी खासी सी लेकिन अंग्रेज उस वे ले बड़ी ताकत सी तो अंग्रेजा ने सिखा नो औरे तरीके नाल टैस नेस कर देता वड़े सेख सूर में मारे गए लीडर जड़े सी या वड़े वड़े बादर जड़े सी मारे गए कुछ पिछा हाट गए कुछ हाट दे दर्याए सतलूज दा शिकार हो गए यानि दर्यावेश डुब गए और कुछ हार गए भड़े गए शेकर दे लौर्दा एद नामा हुया ते सुला हो गई करो गए फरंगी दे मारने में करो दे कैसी कि अंग्रेशा नार मुकाबला करके पता हासल करके होंगे उल्टा की हो या बेड़े तोपां दे सब खुआ है तोपां तोपां दे बेड़े और सब को यानि जो जगी समान सी उनना ने शिकस्त देती जाहर है जिस पर ले तोपां दे लेखे जाओ और तो उननो वापस नसना पाए थे फिर तुसी माल या जड़ात वड़े हथे आरने तोपां दूसरा तीसरा बेड़े सब उते चाटके ही नसना पैंदा खाली हाथ नसना पैंदा तो यह अपना समान वापस ले आनदी तो उननो फुरसती नहीं मिलती करो गए फरंगी ते मारने नो बेड़े तोपां दे सब खुआ आए गए ते उननो मारन बासते सी लेकिन उल्टा अपना नुक्सान करवा के वापस आगे छेड आफता नो मगर लायो ने अंग्रेज अंग्रेजा नो छेड़ के अंग्रेजा जाई आफत नो छेड़ के खुद अपने मगर मसीबत लाने सब अपना आप गवाए और अपना आप गवाए शिकस्त खाए यानि खुद जान बोज़ के जागे और नो छेड़े आ खुद शिकस्त आसल कीती और खालियात वापस आगे खुश वस्ता शेयर लहूर सारा सगो कुझिया हाथ पढ़ाए कि अच्छा खासा लहूर शेयर खुश बाश आबाद वस्रेया सी तो अड़ी सिखां दी लहूर विचह अपूमत सी और तुसी खुद जाके शेयर दिया चाबियां उजियां अंग्रेजां दे हाथ बेच बढ़ाए क्योंकि इस तो बाद इस वाक्य तो बाद अंग्रेजा ने फिर एदर नू लौर वाल नू पेश कदमे शुरू कर दिती सी शाह मौमधा केंदे ने लोग सेंग जी तुसी चंगियां पूरियां पा आए हैं तंजियां अंदाज बेच कह रहे हैं कि सेंग जी यानि सरदार जी तुसी चंगे लड़ंगे सी पूरियां पाके वापस आए हो यानि हार के इशकस्त पाके वापस आए हो और शेर लहूर जड़ा अजाद सी तो आठे कब्जें वेच सी उधिया चाबियां खुद अपने अत्मी अंग्रेजा नो देया है। यानि अंग्रेजा नो जांग दा या एथे एधरवाल पेश कदमी करन दा खुद दी अल्टिमेटम देया है। कुछ यह पिच्छो सिखा फिर संभाला लेया गोरयान ख़बर पहुंची संभाला लेया यहान द Ό इस्टेबल हुए गोरयान खबर पहुंची तें अंग्रेज फाज ने सिपा सालार जर्नल हयोगव ने बंजी ञजार फाज तैंब बहुत सारी यां तोपां लेकर हमला कर दि सिखानियक बड़ी फोज सर्दार शेर सेंगदी कमान गजी योद लई जांग लई तियार खिलोती सी 13 जनवरी 1819 जानूं चेलियां वाले थे रन बेच चेलियां वाला जगा दना रन मैदान वेच पूनी लड़ाई हुई दो में फोजान जान तोड़ के लड़ियां अंग्रेजा में जो पाजड़ पैगी शाह मौमद उता जिकर किस तरह करता हुई तर आप फिरंगी नो भाज़ पई बाज़ पई यानि पाज़नस पैगी दोड़े जान गूरे जित्ती कंड मियां पाज़ड एमांज और पाज़ गूरे यान दे सारे तोपांडे खतम हो गे चल गय किया यूज भूगी बंदूगी पढ़ पैन्ड में जी तोपांड में खतम हो गे इस किसे जाके ले आके ख़र देती किसे ने आके दस्या ख़र लहा किā आया कोई मुखर कोई जासुस लंदन हू ढटी तेरी रंडमिया लंदन अइंघ्रेज जड़ेन ले बृटिछ सी एंडमिया लंदन हू पats जड़ेम बnyt अधरी बेए Waterone काफी सारी या बैवा हुगे शाम अम्धा वेख मेड़ाँ जाके रूल दी बूरेहं दी पाई चांड मी है शाम हमदा जाके मेदान वे जुए खो अंग्रेजा नो इस मौके होते कि इन्ही सक्त किसम दी शिकस्त बरदाश्ट करनी पही चांड हो दी है बच्चा पैदा हुंदा जो जड़ा सिर्म होने जाना है सब तो पहले बाल चांडल होना कहते हैं यानि अंग्रेजा नो इन्ही सक्त किसम दी शिकस्त हुई कि हो मेदाने जाने पेचे खुआर हो गए शाम मौमद शाम सेंग अटारी वाला तेजा सेंग रंजोद सेंग मजर अली मागे खान सुल्तान मेहमूद इलाई बखशी पटूली दे पहादरी दे जवारा नो शाम मौमद लेदाए आय पल्टना बीड के तूप खाने पल्टना पल्टून यानि फोजी दस्ते बीड के तूप खाने यानि तूप खाने लेके तियार करके आया अगो सिंगाने पासे तरूर सटे लेकिन सिखाने इन्हा सक्त किसम दा मुकाबला दीता कि उन्हादे पासे तूर देते यानि उन्ह सिवा सिंग ते मागे खान हुए सिधे हले तेन फरंगी दे मौर सुटे सिवा सिंग ते मागे खान हुए सिदे यानि मेदाने जाने वेच सेवा सिंग तेमा दे मग्हज skills an-ाelी हले हमले तेन फिरंगी दे मोड सुटे अंग्रीजा दे तेन तोपा नार सक्त किसम दे हमले ने रहोग देते मोड देते यानि नगाम बना देते शाम सेंग सरदार अटारी वाले बन शिस्तरों जोड विछोड सुटे शाम सेंग अटारी वाले निशाने बन बन गे शिस्तर होता है निशाना बांधना शिस्तर बांधना शिस्तर बनना यानि निशाना लेना जोड विछोड सुटे यानि जोड कहने ने उदस्ते आनू शाम सिंग अटारी वाले ने बंदूग दे निशाने लेके उना विच्छो एक एक दो दू मार के उना ते गुरुप जड़े ने तोड़ देते नखेड देते पजड़ दे मजबूर कर देते शाम मुहमदा सिंग सिखाने गोरेयां दे वां निमुआ लव नचोड़ सुटे अच्छी शाम मुहमद सिखाने गोरेयां दे निमुआ दी तरह जिसमा विच्छो फून निचोड़ देते अच्छी इस जहांग वेज्ज दोना दा भूइब बहुत नुक्सान हो या पर अंग्रेज जित्ते ना पामे किसे तेरहारना मननी Bo किसे दे रहा यानि नुकसान दोना दा होया लेकिन दोना विच्छों किसे ने भी फार नहीं मननी अखीर अंग्रेजी फोजा गुजराते मुर्जेते सिख्छा नो बहुत बड़िश कस्त दे के उना दी पंजाब वी टाकत हमेश लई मुका के पंजाबी अमलतारी वेचर ला यानि इस साज़चता की नतीजा निकलिया और एक्षे फिर आए था वार्दा तनकीदी जाएजा या वार्दियां समी खूबियां दी हैडिंग दे के थोड़ा या तबस्राइने देता हुए है इन्ना के लेक्ते ना काफी है और उत्ते भी जड़े ऐसी बंद पढ़के आ या कोई बिठी जबान या कोई ठेठ लैंगवीज नहीं है कि शैरी जबाने उन्हें अवर्द थी था आमद तो कामले आए याणि शायर दा मिलाईज दासरे ने शायरी या अवर्द होंदा है या आमद होंदा आमद जाए लाशूर तो शण वे चार्जे और अवर्द हों अंग्रेजी दे लफसा नोगी सक्ते सोदी वर्ट के आए याने जानबुज के शौरी कोशिशना आसान शैरी पंजाबी लिखी है और उदे विच उर्दू दे हिंदी दे अंग्रेजी दे लफस भी इस्तमाल कीते हैं। ऐसारे अर्बी दे फासी दे लफस में। जंगी मनजर। शामामद ने कोई इजए मनजर नहीं देते हैं। जंग हिंद पंजाब विचे कई रुद बज़ते हैं। किस तरह तरह मुकाबले हो रहे हैं। किस तरह कोड़े पैदान विचना से रहे हैं। कियां थे कई योद बज़ते ने कई लड़ाईयां दियाने पर शाममद एक कादम इसने नारी गाल करके अगान लाग जानता है। इससे तरह जी मुआवरे ते खान उन्हें काफी ज्यादा वरते ने पुरह मुआवरे ज़ले एडियम्स या प्रोवर्ब्स जड़े होंते ने हैं। ताफर वजा देने उदी वज़ते लिसानी हमाले नार्थवार एक मास्टर पीस या शाकार लिसानी रवायात शाममद एक पर समय दे जड़े उस वे ले जो लेंगवेज चल रही सी जिस तरह उस वे ले अदब लिटरेचर तकलीग हो रही आसी उस सारी लिसानी रवायत काफी इस्तमाल कीते ने तर्दी वड़ के तूड़े बढ़े बदल जिमें चड़े आकाश पतंग में पीछे मिसरासी पाड़ा आया हैं यह दिवेचे तूड़े बदल आकाश पतंग चड़े बदल बदल चड़ना तूड़े बदल और आकाश ते पतंग ऐस सारे मौबरे हासरास ते तंज शाममद ने तंज को भी कम लेया जी में खालसा फोज होते एक परमी तंज दा पीर वे खोस यानि अब सिखानी फोजी ते तंज कार लेने सुखी वस्दा शहर लोग सारा सब कुझियां हाद पढ़ाए शाममदा केंदेने लोग सेंग जी उसी चंगियां कुझे विच दर्या यानि वार है ते मुक्तसर है लेकिन एदे विच काफी सारी लंबी जोड़ी हिस्टरी और तारी इस वार विच उनने प्यान कर लेती है यह हुई वज़ाए शायद जो जियात निकारी होंदी है जिस तरह पिछे गाल लोई है कि उन्हें जांगिते मंतर नामें नहीं देते हैं अगर इस तरह मंतर नामें भी देता लड़ाई हुई है तो फिर बहुत ज्यादा लेकिती हो जाना सी अटलह की एकनाते सच्चाईयां वार विज़ कई गला ऐसी आने उनिवर्सल ड्रोथ भी बान गया है वो विचों पिछों को यह कता मिस्टाल तुसी काड़ के लेट सकते हैं अच्छा जी मैं पहले भी दरम्यान चवी दास देता है कि तुसी यह दे विच्छों चंद चाया जिए बारे गाल गीती जा सकते हैं यानि हर जगा ते अलग-अलग करेक्टर आएडे तुसी जाओ ते अगरो फिरदारी मुद्दा पूछ लेए तुसी ओह वी ना जड़ेवे चाया जिए खड़क सेंग आया है शेर सेंग आया है मुहान सेंग आया है प्यान सेंग उननों भी मदने नजर रखके कोईंट्स बना सकती है ठीके जिए इस तरह था ही क्वेस्टन है मतलब कि कोई बस गुजारा ही यह तरम्याने तक यह था ही लिख्या हो गया है कि बहुत अच्छा नहीं इन्शाला जेमे जेमे मैं अपने जाती लिखता जामा में अपलोड करता जामा में बहुत शुक्री है अल्ला अप्रोज़